हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा YouTube channel Subah study पे। आज हम लोग पढ़ेंगे जो रेलवे का सार संग्रह है, जो जिसमें केवल प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है उसका अगला पार्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हो जाएगा, जोरबीर कह रहा है कि जो कि बीकानेर में स्थित है, में उष्ट्र पर राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र है। जोरबीर में जो कि बीकानेर में स्थित है, उष्ट्र पर यहाँ पर क्या है तो राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र है। भूमि के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो भूमि के अध्ययन को कहते हैं पेडोलॉजी। कह रहा है कि विशाख दत्त रचित पुस्तक का नाम क्या है? तो विशाख दत्त द्वारा रचित पुस्तक के नाम हो जाएगा मुद्रा राक्षस। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, इब्राहिम लोदी ये लोदी वंश के अंतिम शासक था, जिसे बाबर ने पानीपत के पहला युद्ध में हराकर मुगल वंश के नींव रखे थे। और लोदी वंश के संस्थापक कहेगा तो ये हो जाएंगे बहलोल लोदी। और दिल्ली सल्तनत के बहलोल लोदी पहला शासक थे जिसने सबसे अधिक दिन तक शासन किए थे। वंश कहेगा तो तुगलक वंश हो जाएगा, शासक कहेगा तो बहलोल लोदी हो जाएंगे। और मंगोल के आक्रमण भी पहली बार बहलोल लोदी के शासनकाल में हुआ था। बाबर को भारत पर आक्रमण करने का नियंत्रण पंजाब के शासक दौलत खां लोदी एवं इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खां ने दिया था। बाबर को भारत पर आक्रमण करने का नियंत्रण कौन दिया था? तो पंजाब के शासक दौलत खां लोदी एवं इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खां ने दिया था। कह रहा है कि आत्मकथा लिखने वाला मुगल वंश के शासक कौन कौन थे? तो अपनी आत्मकथा लिखने वाले मुगल वंश के शासक हो जाएंगे बाबर और जहांगीर। इब्राहिम लोदी एवं बाबर के मध्य 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को पानीपत के मैदान में युद्ध हुआ था। और पानीपत के दूसरा युद्ध हुआ था 1556 में अकबर और हेमू के बीच। और पानीपत के जो तीसरा युद्ध हुआ था ये हुआ था 1761 में अफगान एवं मराठा शासक के बीच। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा 1942 ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज के गठन हुआ था। 1942 ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज के जो गठन हुआ था ये किए थे मोहन सिंह, कहाँ पे? तो सिंगापुर में। कैप्टन मोहन सिंह किए थे कहाँ पे? तो सिंगापुर में। भारत में प्रथम जो रेल चलाई गई थी ये लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में चलाई गई थी, जो कि 16 अप्रैल 1853 में चला था। कितना दूरी था? तो 34 किलोमीटर मुंबई से थाने के बीच। 1917 ईस्वी में रूसी की क्रांति हुई थी, जिसका नेतृत्व किए थे BS Lenin, यानी कि नेता कौन थे? तो BS Lenin थे। रॉबर्ट वालपोल इंग्लैंड के प्रथम प्रधानमंत्री थे। लंदन में इंडिया हाउस के गठन किसने किया था? लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किए थे श्यामजी कृष्ण वर्मा। डेट कहेगा तो 1905 में। आगे देख लेंगे, आगे है शरावती नदी पे गरसोपा, जिसे जोग जलप्रपात कहते हैं, ये किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है कर्नाटक में। और सबसे भारत में स्थित सबसे लंबा जलप्रपात कौन सी है? तो ये हो जाएगा कुचिकल जलप्रपात, जो कि कर्नाटक में ही स्थित है वराही नदी पर, जिसकी ऊंचाई कहेगा कितना है? तो 455 मीटर है। राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है गोवा में। भारत का सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फर्म अंबाला में अवस्थित है। भारत के सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फर्म कहाँ स्थित है? अंबाला, पंजाब में। शिक्षा समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। शिक्षा ये समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है और समवर्ती सूची में वर्तमान में 52 विषय को रखा गया है और समवर्ती सूची भारत में ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा पांच विषय जो है जो कि राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया है, कौन कौन सा है? शिक्षा, वन, वन जीवों एवं पक्षियों का संरक्षण, नाप तौल और न्याय प्रशासन एवं उच्चतम न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के अलावा सभी न्यायालयों का गठन और संगठन। और ये किसके द्वारा लिया गया है? तो 42वां संविधान संशोधन 1976 के तहत ये 5 विषयों को राज्य सूची से निकालकर समवर्ती सूची में रखा गया है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होते हैं। उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होते हैं। ये किस अनुच्छेद में उल्लेख किया गया है? अनुच्छेद 64 में। और जब राष्ट्रपति नहीं रहेंगे उसके स्थान पर उपराष्ट्रपति कार्य करेंगे, इसका उल्लेख मिलता है अनुच्छेद 65 में। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा डायोड का इस्तेमाल प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलने के लिए किया जाता है, यानी कि डायोड एसी को डीसी में बदलता है, वही इन्वर्टर डीसी को एसी में बदलता है। आगे देख लेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा निर्वात में ऊष्मा का विकिरण का वेग प्रकाश के वेग के बराबर होता है। निर्वात में ऊष्मा का विकिरण का जो वेग होता है ये प्रकाश के वेग के बराबर होता है। शुष्क सेल में एनोड में कैडमियम होता है। शुष्क सेल में एनोड में क्या होता है? तो कैडमियम होता है। और नाभिकीय रिएक्टर में कैडमियम और बोरॉन के छड़ का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो नियंत्रक के रूप में। पानी के किसी द्रव्यमान को 0 डिग्री सेल्सियस से लेकर 10 डिग्री तक गर्म करने पर उसके आयतन में घटने के बाद वृद्धि होगी। प्रकाश का रंग, जो कि प्रकाश का रंग का गुणांक है, यानी कि आयाम से संबंधित है। प्रकाश का रंग गुणांक आयाम से संबंधित है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो नाइट्रॉक्स ऑक्साइड हो जाएगा। लाफिंग गैस का रासायनिक नाम हो जाएगा नाइट्रॉक्स ऑक्साइड। मोनाजाइट किसका अयस्क है? तो ये थोरियम के अयस्क है और ये भारत में सर्वाधिक उत्पादन होता है। भारत में किस राज्य से? तो केरल से।
मोनाजाइट केरल के समुद्री तट पर बालू में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और मोनाजाइट उत्पादन में भारत सर्वाधिक अग्रणी है, यानी कि भारत में सर्वाधिक मोनाजाइट जो कि थोरियम का अयस्क है, इसका सर्वाधिक उत्पादन होता है विश्व में। हेमाटाइट लोहा का अयस्क है और हेमाटाइट भारत में सर्वाधिक मात्रा में मिलता है और लोहा के सबसे अच्छा अयस्क कहेगा तो मैग्नेटाइट हो जाएगा। जब लोहे में जंग लगता है तो लोहे का वजन क्या होता है? तो बढ़ जाता है। तांबे के उत्कृष्ट धातु कहा जाता है। तांबा को क्या कहा जाता है? तो उत्कृष्ट धातु कहा जाता है। तांबा का उत्पादन राजस्थान के खेतड़ी से होता है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। औरिक क्लोराइड का उपयोग सर्प विषरोधी सुई बनाने में होता है। औरिक क्लोराइड का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो सर्प विषरोधी सुई बनाने में। धमनियों में रक्तचाप ऊंचे होता है। धमनी में रक्तचाप क्या होता है? तो ऊंचे होता है। धमनियों में रक्त कैसा होता है? तो शुद्ध रक्त होता है। और अशुद्ध रक्त कहाँ बहता है? तो शिरा में। ल्यूकीमिया एक भयंकर रोग है जिसमें खून बनाने वाले अंग श्वेत रक्त कणों की मात्रा में अधिकता पैदा करते हैं। ल्यूकीमिया एक भयंकर रोग है जिसमें खून बनाने वाले अंग श्वेत रक्त कणों की मात्रा में अधिकतम पैदा करते हैं। शैवाल में खाद्य पदार्थ स्टार्च के रूप में उपस्थित रहता है। शैवाल में खाद्य जो पदार्थ होता है किस रूप में उपस्थित रहता है? स्टार्च के रूप में। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा। जीवाणु पॉलीसेकेराइड की बनी होती है। जीवाणु किसकी बनी होती है? तो पॉलीसेकेराइड की। लैमिनेरिया जो शैवाल है इसमें क्या प्राप्त होता है? तो आयोडीन। और अंतरिक्ष में जो यात्री जाते हैं तो भोजन के रूप में किस शैवाल के यूज करते हैं? तो क्लोरेला शैवाल के। क्लोरेला जो शैवाल है इसे अंतरिक्ष यात्री भोजन के रूप में यूज करते हैं। 15 जनवरी को प्रतिवर्ष थल सेना दिवस मनाया जाता है। नौसेना दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है 4 दिसंबर को। वायुसेना दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है 8 अक्टूबर को। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। गुप्त सम्राट समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। और जो भारत के जो समुद्रगुप्त थे ये संगीत प्रेमी थे और इसका उल्लेख उनके सिक्कों पर वीणा बजाते हुए दर्शाया गया है। कुतुब शाही राजवंश ने गोलकुंडा में शासन किया था। कुतुब शाही राजवंश कहाँ पे शासन किया था? तो गोलकुंडा में। अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच 1761 में पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया। इसमें मराठे पराजित हुए और अफगान शासक जीते थे। दादा भाई नौरोजी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्वकालिक वर्षों के दौरान अध्यक्ष थे। तो दादा भाई नौरोजी कांग्रेस के 3 बार अध्यक्ष बने थे। कब कब? पहली बार बने थे 1886 में, किस अधिवेशन में? तो कलकत्ता अधिवेशन में। दूसरी बार बने 1893 में लाहौर अधिवेशन में और तीसरी बार बने 1906 में कलकत्ता अधिवेशन। पहली बार अध्यक्ष बने थे कलकत्ता अधिवेशन 1886 में, दूसरी बार लाहौर अधिवेशन 1893 में, तीसरी बार 1906 में कलकत्ता अधिवेशन जिसमें स्वराज की मांग किए थे।
आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा दादा भाई नौरोजी को grand old man of India कहा जाता है। 1911 में गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था, कहाँ पे? तो मुंबई में। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण 1911 में हुआ था और ये कहाँ पे स्थित है? तो मुंबई में। इंडिया गेट का निर्माण हुआ था 1921 में और ये स्थित है दिल्ली में। इंडिया गेट दिल्ली है और गेटवे ऑफ इंडिया कहेगा तो मुंबई है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा जापान, फिलीपींस व चीन में चलने वाली चक्रवाती तूफान को क्या कहते हैं? तो टाइफून कहते हैं। और अमेरिका में चलने वाली चक्रवाती तूफान को टोर्नेडो कहते हैं। उत्तरी अमेरिका में चलने वाले चक्रवाती तूफान को क्या कहते हैं? तो टोर्नेडो कहते हैं। और उत्तरी अमेरिका के जो व्यक्ति उसे क्या कहा जाता है? तो रेड इंडियन। भारत में कर्क रेखा 8 राज्यों से होकर गुजरती है और भारत में कहेगा कर्क रेखा किस राज्य से सर्वाधिक गुजरती है? तो अधिक गुजरती है मध्य प्रदेश से और सबसे कम गुजरता है राजस्थान से। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा रणथंभौर वन जीव अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है? तो राजस्थान में। गोंडवाना क्षेत्र कोयले के लिए प्रसिद्ध है और ये मध्य प्रदेश में स्थित है। सरिस्का अभ्यारण्य कहेगा किस राज्य में स्थित है? तो ये भी राजस्थान में स्थित है। राजस्थान के प्रवेश द्वार कहेगा तो ये हो जाएगा भरतपुर। कल्याणकारी राज्य की अवधारणा नीति निर्देशक तत्व में सम्मिलित है। 26 जनवरी 1950 को भारत एक संप्रभु संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य बना। राष्ट्रपति शासन में एक राज्य राज्यपाल द्वारा शासित होता है। राष्ट्रपति शासन में एक राज्य किसके द्वारा शासित होता है? तो राज्यपाल द्वारा। अनुच्छेद 356 के तहत किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू होता है, जिसके लिए संसद से अनुमोदन लेना पड़ता है 60 दिन के अंदर। कितने दिन के अंदर? तो 60 दिन के अंदर, यानी कि 2 माह के अंदर। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल पद ग्रहण करने से पूर्व उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के सम्मुख अपने पद की शपथ लेता है। राज्यपाल पद ग्रहण करने से पूर्व किसके मुख्य सम्मुख में अपने शपथ लेता है? तो उस राज्य के मुख्य न्यायाधीश के सम्मुख में पद की शपथ लेगा। और राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं? तो राष्ट्रपति करते हैं। डायनेमो का आर्मेचर किसका बना होता है? तो इस्पात का। सोना का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? 19.30। और सोना एक स्वतंत्र धातु है। स्टेरेडियन ये ठोस कोण की इकाई है। जब इस्पात जैसी धातु को इसकी प्रत्यास्थ सीमा से बढ़ाकर ताना जाता है तो यह क्या बन जाता है? तो यह प्लास्टिक बन जाता है।
आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, यदि पृथ्वी पर एक व्यक्ति का वजन 600 न्यूटन है तो इसका वजन चांद पर कितना होगा? तो 100 न्यूटन होगा। और ये कितने ये जो होता है पृथ्वी के जो भार के चंद्रमा पर कितना वजन होता है? तो 1/6। चंद्रमा पर व्यक्ति का भार पृथ्वी पर के भार के 1/6 गुना होता है। चंद्रमा पर किसी व्यक्ति का भार पृथ्वी के भार के 1/6 गुना होता है। और भार बदलता है लेकिन द्रव्यमान नहीं। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, महाभाष्य नामक पुस्तक का संबंध कहेगा तो व्याकरण से हो जाएगा। महाभाष्य नामक पुस्तक के संबंध हो जाएगा व्याकरण से। और महाभाष्य पुस्तक के लेखक हो जाएंगे पतंजलि। पतंजलि किस दर्शन के प्रवर्तक थे? तो योग दर्शन के। संस्कृत भाषा व्याकरण की प्रथम पुस्तक कहेगा तो अष्टाध्यायी के लेखक पाणिनि हो जाएंगे। संस्कृत भाषा व्याकरण की प्रथम पुस्तक अष्टाध्यायी हो जाएगा जिसका लेखक थे पाणिनि। आगे देखेंगे, आगे है महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण के समय उसके साथ आने वाला विद्वान कौन था? अलबरूनी। महमूद गजनवी के आक्रमण के साथ उसके साथ आने वाला विद्वान अलबरूनी था। और मोहम्मद गजनवी के दरबार में उतबी, फारूकी, फिरदौसी भी रहते थे। इसके दरबार में उतबी, फारूकी, फिरदौसी और अलबरूनी ये चारों रहते थे। महमूद गजनवी के कहेगा सबसे प्रसिद्ध आक्रमण कौन सा था? तो सोमनाथ मंदिर पर जब आक्रमण किया था 1025, यह गजनवी का सबसे प्रसिद्ध आक्रमण था। उस समय वहां के शासक कौन था? तो भीम प्रथम। आगे देख लेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, 1857 के विद्रोह के दौरान कानपुर में हुए विद्रोह का नेतृत्व नाना साहब ने किया था। 1857 के विद्रोह के दौरान कहेगा कानपुर से विद्रोह का नेतृत्व कौन किए थे? तो ये किए थे नाना साहब। और बालाजी बाजीराव को उपनाम क्या था? तो बालाजी बाजीराव को उपनाम था नाना साहब। ये अलग थे और ये अलग थे, ये मराठा शासक थे लेकिन इनका उपनाम से जाना जाता था नाना साहब के नाम से। लखनऊ में 1857 के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? लखनऊ से किए थे बेगम हजरत महल ने। आगे देख लेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, किसी विधानसभा की शक्ति उस राज्य की जनता पर निर्भर करती है। किसी धन विधेयक को विधान परिषद अधिकतम कितने दिनों तक रोक सकता है? तो 14 दिन तक। जिस प्रकार राज्यसभा धन विधेयक को 14 दिन तक रोकता है उसी प्रकार से। ऐसे राज्य जहां द्विसदनीय विधायिका है वहां विधान परिषद को उच्च सदन कहा जाता है और केंद्र में राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है।
कहेगा कि सबसे बाद में किस राज्य में विधान परिषद को समाप्त किया गया था? तो तमिलनाडु को। तमिलनाडु राज्य के सबसे अंत में विधान परिषद को समाप्त किया गया है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा कि किस किस राज्य में वर्तमान में विधान परिषद उपस्थित है। तो उत्तर प्रदेश में है, कर्नाटक में है, जम्मू कश्मीर में है, महाराष्ट्र में है, बिहार में है, आंध्र प्रदेश में है और तेलंगाना में है। और कुल कितने राज्यों में है? तो 7 राज्यों में। भारत के कितने राज्यों में विधान परिषद है? तो 7 राज्यों में। एक आवेशित खोखले गोलक के अंदर किसी जगह विद्युत क्षेत्र का मान हमेशा क्या होगा? तो 0 होगा। नीला, हरा एवं लाल रंगों के स्पेक्ट्रम के लिए प्रकाश को सफेद फिल्टर से होकर चलाया जाता है। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा रंगीन टेलीविजन में प्राथमिक रंग लाल, हरा एवं नीला रंग का उपयोग किया जाता है। लाल, हरा और नीला रंग मिलकर सफेद बनता है, जिसे प्राथमिक रंग के रूप में उपयोग किया जाता है। नमक हैलाइड खनिज से उत्पन्न होता है। नमक किस खनिज से उत्पन्न होता है? तो हैलाइड खनिज से। लैमिनेरिया शैवाल से आयोडीन युक्त प्राप्त होता है, यानी कि आयोडीन प्राप्त होता है लैमिनेरिया शैवाल से। व्हाइट हाउस वाशिंगटन में स्थित है और यह अमेरिका के राष्ट्रपति का कार्यालय है। हिटलर के लिए फ्यूहर शब्द प्रयुक्त होता है। फ्यूहर जो शब्द है ये हिटलर के लिए प्रयुक्त होता है और हिटलर ने आत्महत्या किया था 1945 में। आगे देखेंगे, और जर्मनी के चांसलर कहेगा हिटलर कब बना था? तो हिटलर जर्मनी के चांसलर 1933 में बना था और आत्महत्या 1935 में किया था। बाघ भारत का राष्ट्रीय पशु है। 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। कचारी जो जनजाति है ये किस राज्य में निवास करती है? तो असम में। क्रिकेट विश्व का पहला मैच लॉर्ड्स के मैदान में भारत एवं इंग्लैंड के बीच 7 जून 1975 में खेला गया था। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा हड़प्पा सभ्यता का। हड़प्पा जो सभ्यता है यह एक कांस्य युगीन सभ्यता थी। 78 ईस्वी में शक संवत की आरंभ किसने किया था? तो ये किए थे कनिष्क ने। कनिष्क ने ही रेशम मार्ग की भी शुरुआत किए थे। कनिष्क के कहेगा राजधानी कहाँ था? तो पुरुषपुर या पेशावर था। कनिष्क ये कुषाण वंश के सबसे प्रतापी शासक थे। आगे देख लेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, मदर टेरेसा द्वारा स्थापित धर्म संघ मिशनरीज ऑफ चैरिटी कहलाता है। मदर टेरेसा के जन्म कहेगा तो अल्बानिया में हुआ था 1910 में और इनकी मृत्यु हुआ था 1997 में। मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना मदर टेरेसा ने 1950 में कलकत्ता में की थी। अलास्का की राजधानी कहेगा तो जूनियो हो जाएगा। आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन सर्वप्रथम 1896 में एथेंस में हुआ था और ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? तो 23 जून को। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो लुसाने, स्विट्जरलैंड। वीरेंद्र कुमार वर्मा ने वाजपेयी ताल बनाया था। वीरेंद्र कुमार वर्मा ने वाजपेयी ताल बनाया था। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा लेब्राडोर एक ठंडी महासागरीय जलधारा है और यह उत्तरी अटलांटिक महासागर की एक ठंडी जलधारा है। हाइग्रोमीटर से आपेक्षिक आर्द्रता मापा जाती है। कह रहा है कि हाइग्रोमीटर से आपेक्षिक आर्द्रता को मापी जाती है और अपेक्षित घनत्व में मापा जाता है हाइड्रोमीटर से। हाइग्रोमीटर से आर्द्रता को मापते हैं और घनत्व को कहेगा तो हाइड्रोमीटर से। भारत में सर्वाधिक चांदी का उत्पादन राजस्थान में होता है। सुखाना झील चंडीगढ़ में स्थित है और सूखा ताल झील कहेगा तो ये उत्तराखंड में है। सुखाना झील कहाँ स्थित है? तो चंडीगढ़ में, और सूखा ताल झील उत्तराखंड में है। कजाकिस्तान की राजधानी कहाँ है? तो अस्ताना है। एम्स्टेल नदी एम्स्टर्डम से गुजरती है। एम्स्टेल नदी कहाँ से गुजरती है? तो एम्स्टर्डम से। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा प्रसिद्ध ब्रॉडवे होगा यहाँ। प्रसिद्ध ब्रॉडवे न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। न्यूयॉर्क संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय है। भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में 22 भाषाएं शामिल है और जब संविधान सभा लागू हुआ था उस समय 8वीं अनुसूची में 14 भाषा थी। उसके बाद 21वीं जब संविधान संशोधन हुआ था 1967 में, इसके तहत सिंधी भाषा जोड़ा गया था। 71वां संविधान संशोधन के तहत 1992 में नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी भाषा को जोड़ा गया था, जिसका ट्रिक हो जाएगा नमक। नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी भाषा को 71वां संविधान संशोधन 1992 में जोड़ा गया। उसके बाद 92वां संविधान संशोधन 2003 में 4 और भाषा जोड़ा गया था, जो कि BDMS हो जाएगा, यानी कि इसका ट्रिक हो जाएगा BDMS, Bodo, Dogri, Maithili और संथाली। बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को जोड़ा गया था 92वां संविधान संशोधन 2003 में। 14 भाषा के बाद में 8 भाषा को जोड़ा गया था, तो वर्तमान में 22 भाषाएं 8वीं अनुसूची में शामिल है। 21वां संविधान संशोधन 1967 में सिंधी भाषा, 71वां संविधान संशोधन 1992 में नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी भाषा और 92वां संविधान संशोधन 2003 में बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली भाषा। आगे देखेंगे, राष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली की एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा होता है। और जो राष्ट्रपति के चुनाव प्रक्रिया है ये किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये लिया गया है आयरलैंड के संविधान से। भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम जो आयु सीमा है वो 35 वर्ष होना चाहिए, न्यूनतम 35 वर्ष होना चाहिए और अधिकतम की कोई सीमा नहीं है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा, गरीबी हटाओ पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था। अपर्याप्त उत्पादक क्षमता के कारण संरचनात्मक बेरोजगारी उत्पन्न होती है और भारत में सबसे अधिक संरचनात्मक बेरोजगारी ही पाई जाती है। जब पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच में आ जाती है तब कौन सा ग्रहण लगता है? तो चंद्र ग्रहण। जब पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच आएगी तो चंद्र ग्रहण लगता है। कोशिकत्व क्रिया के कारण लैंप की जो बत्ती में तेल ऊपर चढ़ता है। कोशिकत्व क्रिया के कारण लैंप बत्ती में जो तेल है वो ये ऊपर चढ़ता है। ब्रोमीन थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। ब्रोमीन अधातु साधारण ताप पर द्रव्य रूप में पाई जाती है, वही धातु कहेगा तो पारा हो जाएगा। फ्लू क्या है? तो फ्लू वायरस के कारण होता है। स्वाइन फ्लू होता है। स्वाइन फ्लू किसे कहते हैं? तो H1N1 virus को स्वाइन फ्लू कहते हैं। बर्ड फ्लू कहेगा तो H5N1 virus के कारण होता है। रोजेज इन दिसंबर के लेखक कौन है? तो MC Chagla हो जाएंगे। रोजेज इन दिसंबर के लेखक हो जाएंगे MC Chagla. 1953 में संगीत नाटक अकादमी की स्थापना हुई थी। और ललित कला अकादमी की स्थापना कब हुआ था? 1954 में दिल्ली। आगे देख लेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, ललित कला अकादमी की स्थापना 1954 में दिल्ली में हुई थी। अशोक को उपगुप्त ने बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था, यानी कि अशोक को बौद्ध धर्म की शिक्षा किसने दिया था? तो ये दिए थे उपगुप्त ने। कलिंग युद्ध के बाद जो अशोक ने ये क्या किया था? तो बौद्ध धर्म अपना लिया था। कलिंग युद्ध कब हुआ था? तो 261 ईसा पूर्व में। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, बौद्ध धर्म अपनाने से पहले अशोक भगवान शिव का पूजा करता था। बौद्ध धर्म अपनाने से पहले अशोक किस भगवान की पूजा करता था? तो भगवान शिव का। और अशोक के उत्तराधिकारी कहेगा तो कुणाल हो जाएंगे। शेरशाह ने ग्रैंड ट्रैक रोड का निर्माण करवाया था और किला ए कोहाना मस्जिद के निर्माण भी शेरशाह सूरी ने ही करवाया था। 1571 ईस्वी में अकबर ने फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया और ये किसके उपलक्ष्य में करवाए थे? तो गुजरात विजय के उपलक्ष्य में। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा, अकबर ने 1575 ईस्वी में इबादत खाने की स्थापना फतेहपुर सीकरी में कराई। और अकबर ने मगहर की घोषणा कब किया था? तो 1579 में। 1571 में अकबर ने फतेहपुर सीकरी के निर्माण करवाया गुजरात विजय के उपलक्ष्य में। और 1575 ईस्वी में इबादत खाना की स्थापना फतेहपुर सीकरी में ही करवाया था। और मगहर की घोषणा कब किया था? तो 1579 में।
जंगल की कटाई की वजह से मिट्टी का कटाव होता है। अरावली पर्वत भारत एवं विश्व की सबसे प्राचीन मोड़दार पर्वत थी, जो वर्तमान में अवशिष्ट पर्वत का एक उदाहरण है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। मोनोकल्चर स्थानांतरित कृषि व्यवस्था का एक विशिष्ट लक्षण है। मोनोकल्चर क्या है? तो स्थानांतरित कृषि व्यवस्था का एक विशिष्ट लक्षण है। हीराकुंड बांध भारत का सबसे लंबा बांध है, जो कि महानदी पर स्थित है। किस राज्य में? तो उड़ीसा में। अभ्रक उत्पादक में अग्रणी राज्य आंध्र प्रदेश हो जाएगा। अभ्रक के उत्पादन में अग्रणी राज्य कहेगा तो आंध्र प्रदेश हो जाएगा। एकॉस्टिक्स ये ध्वनि से संबंधित अध्ययन है। वह ऊर्जा जो नाभिकीय अभिक्रिया से प्राप्त होती है उसे क्या कहते हैं? तो नाभिकीय ऊर्जा कहलाती है। गामा किरणों के खोज किसने किया था? तो गामा किरण के खोज किए थे बैकुरन ने। और गामा किरण क्या है? तो ये आवेशहीन है। गामा किरणें अत्यंत लघु तरंग दैर्ध्य की विद्युत चुंबकीय तरंग होती है। गामा किरणें अत्यंत लघु तरंग दैर्घ्य की विद्युत चुंबकीय तरंग होती है। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा। लाल फास्फोरस को माचिस की तीली पर लगाया जाता है। दूध का पीएच मान कहेगा तो 6.4 होता है और वही लार के पीएच मान कहेगा तो 6.5 होता है। हरी सब्जियां में लोहा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। हरी सब्जी में लोहा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। रक्त समूह ओ को सर्वदाता रक्त समूह कहते हैं और एबी को सर्वग्राही रक्त समूह कहते हैं। ओ रक्त समूह ओ में कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता है। रक्त समूह ओ में कोई भी एंटीजन नहीं पाया जाता है और रक्त समूह एबी में कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाया जाता है। यह जो क्वेश्चन है इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। कुछ सुझाव हैं, सलाह देना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम के लिंक है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए या टेलीग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं Subah study. Thank you.